और यहीं रे हमारा मंदिर भी फोड़ दिया सुबह सुबह आके सबन ने। और फिर गाड़ी दिए फरसी लाठी सब कुछ लेके नहीं और हमारे ऊपर मारवा पीट बा चढ़ वो तो हम सामने ना ना हमने फरसी से काट दिए।
गाड़ी काटी है गंदी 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 गाड़ी काटी है सकाले खूब बका मुंडा पाइए जैसे।
यहाँ जाओ तुमने नु पसार दिए तारी चीखली ने पसार दिए थारी छोरी ने चोद दिए।
लाठी ने फटकारे सकाले कूड़ो ग्यारह बजे यहाँ हमारा मंदिर फोड़ दो मेंढा पड़ा।
हम तो चुको आया और सबने और गाड़ी बाकी हमारे बे बेटू और हमारे तारी के घाघरे ने फाड़ दिए तारे फलाने
सबने फोड़ के नहीं मूर्ति उर्ति ने सबने लिया गया यहाँ से फोड़ के नू नू को भगा चारों मेर को। और हम सो गाड़ी काटी है बुरी बुरी तरह बकाए। सब दिन तो नु खैरो सीमारी ढेडनी भग जाओ यहाँ से उन्हें दारी की ने जेसीबी के नीचे दे दिया फोड़ दूँ।
दारी।
की पुनः स्थापना करो। शिव मंदिर तोड़ने वालों को गिरफ़्तार करो।
आज से तकरीबन 50 साल पहले इसी गाँव के, यानी कि हम आपको बता दें कि अलवर के बड़ौदा मेव में स्थित घाट का बास गाँव में इस समय हम मौजूद हैं। और आप जो ये मलबा देख रहे हैं, ये मलबा इसी गाँव के द्वारा बनाया गया ये शिव मंदिर है, जिसकी तस्वीर आप इस समय स्क्रीन पर देख सकते हैं और मेरे हाथ में भी ये तस्वीर है। और इस तस्वीर, इस मंदिर को आज सुबह तकरीबन नौ बजे और गाँव के ही कोई असामाजिक तत्वों लोगों ने उसे तोड़ दिया। इसकी पूरी कहानी हम आपको बताएँ कि तकरीबन आज से पचास साल पहले इसी गाँव की जो आप इस समय हम आपको दिखाना चाहेंगे कि पूरी जो ज़मीन दिख रही है, ये पाँच बीघा ग्यारह बिस्वा ज़मीन लगभग पचास साल पहले राजपूत समाज और दलित समाज के बीच में एक समझौता हुआ था और उसके बाद राजपूत समाज के बुजुर्गों ने दलित समाज के बुजुर्गों को पाँच बीघा ग्यारह बिस्वा ज़मीन दान कर दी और उसके बाद में ये जो समाज दिख रहा है जितना भी समाज, ये दलित समाज है और उस ज़मीन को जोत रहा था, बो बो रहा था, रख रखाव कर रहा था और इसके इनके पास कागजात भी हैं, लेकिन पचास साल के बाद में इस ज़मीन के आ, जो दाम तो स्वाभाविक है कि हर साल बढ़ते हैं, लेकिन जो राजपूत समाज के कुछ असामाजिक तत्व है जिनके आदतें खराब हो चुकी हैं और अय्याशी का जीवन जी रहे हैं, उनके दिमाग में एक बेईमानी आई और बेईमानी के बाद में अब ये ज़मीन जो 50 साल पहले इनके बुजुर्गों को दे दी गई थी दान द्वारा, अब इसे हत्याना चाहते हैं। मेरे <coughs> मेरे साथ यहाँ पर इंदर बोध हैं जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं और बहुजन समाज पार्टी से भी जुड़े हुए हैं। पूरा मामला क्या है?
सर जैसा कि आपको पहले पता है ये राजपूत और जो हमारे दलित समाज के बीच 22 बीघा का जो झगड़ा था 22 बीघा में उन्होंने ये पाँच बीघा ग्यारह बिस्वा जो आप ये चक देख रहे हो ये जो पड़त ज़मीन है ये ज़मीन उन्होंने हमारे बुज़ुर्गों को मौखिक रूप से दान दी थी और जिसमें एक बीघा हमारे दादा के नाम भी वो दान पात्र है।
हम्म।
हम उनको बार बार यही कह रहे हैं कि भाई एक बीघा दान पात्र है, आप इस पर झगड़ा न करो, उलझो नहीं। जिस हम ज़मीन जो मांग रहे हैं वो ज़मीन हमारे हिस्से की हमें दी जाए। लेकिन राजपूतों के साथ साथ कुछ जो ब्रोकर हैं, जो दलाल हैं, जिनके भूख पीछे लगी हुई है, जो आज प्रतिनिधित्व करते हैं, पंचायत समिति सदस्य भी हैं, वो लोग असामाजिक तत्व जिनको हम कह सकते हैं, उन लोगों ने मिलकर गरीबों के जो कुठारघात किया है और गरीबों की यहाँ से ज़बरदस्ती दादागिरी से जो फांसे कूड़िया अतिक्रमण हटाने का काम किया है, बहुत निंदनीय है। ऐसे लोगों पर शासन प्रशासन को कार्रवाई करनी चाहिए। और जो हमारा तो यही निवेदन है कि जो गरीबों के संग ये जो अतिक्रमण हटाकर आज घोड़े कूड़ियाँ बटेवड़ा जो गरीब लोगों ने अपने घर पर लगा रखा है, लोग मरने के बाद शमशान लकड़ियाँ लाते हैं, लेकिन अब शमशान से लकड़ियाँ उपले ये घर पर लोगों ने लगा रखे, जो बहुत बड़ी एक अपने आप में एक निंदनीय बात है। और जो अपने आप को प्रतिनिधित्व मानते हैं, इस पंचायत ने उनको जिता कर भेजने का काम किया है, लेकिन आज वो इस समाज के संग कुठाराघात कर रहे हैं। और उनके साथ में कुछ लोग जिनकी ज़मीन पर कोई स्थायी रूप से कब्जा नहीं है, किसी प्रकार का कोई कूड़ी घूड़ा उनका नहीं है, लेकिन उन लोगों ने इस बेचने के एवज में मोटी रकम ली, 25 लाख रुपए लेकर उनको एग्रीमेंट कर दिया कि हमारा इस पर किसी प्रकार का कोई कब्जा नहीं है। लेकिन जब दो तीन परिवार हैं, जिन परिवारों ने तब भी संघर्ष किया था बुजुर्गों ने, और वो आज भी संघर्ष कर रहे हैं। हमारा तो यही निवेदन है कि गरीब को उनका हक मिलना चाहिए। जैसे पचास साल से राजपूत समाज के लोग बड़े ही जिनको दानी कह सकते हैं, आज उनकी ज़ुबान को, उनके जो, उनकी जो पालना थी, आदेश की पालना को वो उल्लंघन कर रहे हैं चंद स्वार्थ के मैं आकर। मेरा तो आप लोगों के माध्यम शासन प्रशासन से यही है कि हमने पहले भी उनको चेताया था शासन प्रशासन को कि ये झगड़ा किसी भी कीमत पर ज़्यादा उग्र रूप ले सकते हैं। तो यही हमारा निवेदन है कि हमें जो लोगों ने पैसा ले लिया अपने हिस्से के, उन्हें पैसा दे दिया, और जिन हिस्सों, जिन लोगों ने अपनी ज़मीन ले रहे हैं, क्योंकि गरीब के पास नज़दीक खेत नहीं है, उन्हें कूड़ी भी डालने हैं, ऊपड़े भी बनाना है, फांसी भी गिरना है, कई जो व्यवस्था हैं वो व्यवस्था उनसे नहीं जुट पा रही, तो वो लोग ये कह रहे हैं कि हमें हमारे हिस्से की ज़मीन छोड़ दी जाए। सोलह सत्रह जो साझी है, जिनमें पाँच बीघा ग्यारह बिस्वा में सो आध बीघा शमशान की कह रहे हैं, पाँच बीघा हो रही है, पाँच बीघा में सो पाँच साढ़े पाँच बिस्वा एक व्यक्ति के, एक व्यक्ति के उसमें एक व्यक्ति के पास आ रही है साढ़े पाँच बिस्वा। हमने तो उनसे पाँच बिस्वा की कह दी, पाँच बिस्वा में भी कम की कह दी, एक दो बिस्वा दे दो, लेकिन झगड़ा मत करो। लेकिन कुछ चंद दलाल लोग ये बात स्वीकार करने को तैयार नहीं है। हमारे गांव में ही कुछ अ, कई दिनों पहले यहाँ शिव मंदिर बना हुआ था, और शिव मंदिर इस कब्जे को तुरंत हटाने के लिए सुबह छः बजे इकट्ठे और लोगों को बुलाया गया और जिसमें असामाजिक तत्व है, जिसको कहते हैं ये ब्रोकर जो इस ज़मीन को लेने का काम कर रहे हैं, जो ओलेक्स का काम करते हैं, जिन्हें शासन प्रशासन ने बुलडोजर चलाया है, उनके रिश्तेदार जो साहबुद्दीन साहबदीन जिनको कहते हैं मोरा का वास निवासी है, उनके पिता का नाम सुभान खान है, वो आते हैं और उसके साथ में हमारे गांव के लोग चंद चालाक जिनको हम कहते हैं ब्रोकर, जिन्हें हम कह सकते हैं असामाजिक तत्व है, जिसमें बिशन सिंह जाटव और उनके तीनों लड़का चरण सिंह, रामचरण, शैतान सिंह, मित्रू और ये कई लोग, मित्रू का लड़का साजन, ये कई लोग इकट्ठे होकर आते हैं और इस शिव मंदिर को खंडित कर देते हैं। देखने वाले ये बताते हैं कि मुसलमान समाज का जो साहबदीन है मंदिर पर चढ़ गया और चढ़ के उन्होंने ज़बरदस्ती उनको प्रतिमाओं को उखाड़ा है और बुरी तरह उनको अपमानित कर खंडित किया गया है। हम शासन प्रशासन से ये निवेदन करना चाहेंगे कि जब तक यहाँ दूसरा मंदिर नहीं बनाएंगे ये लोग और मंदिर के साथ साथ भी इनको गिरफ्तार कानूनी कार्रवाई नहीं करेंगे, हम यहाँ पर धरने पर बैठे रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। हमारा खाना वाना यहीं बन रहा है, कई दिनों से यहीं रह रहे हैं। आप लोग देखेंगे कि सबने अपनी अपनी झुग्गी झोंपड़ी तान रखी है। हम हमारे हक के अधिकार के लिए, चाहे वो लोग सुबह भी कोई के पास लट्ठी थी, किसी के पास फर्शी थी, जब हमारे एक हरि सिंह जी ने उसका विरोध किया तो उनके लात घूंसों से मारपीट की, उनको फर्शी चलाने का काम किया, उनको डराया धमकाया और बहुत बुरी तरह से लाठी चलाई उनके पास, लेकिन वो किसी तरह से यहाँ से बच के चला गया। हमारे शासन प्रशासन से निवेदन है कि ऐसे लोगों पर तुरंत कार्रवाई करे और जो हमारा हक अधिकार है वो हमें दिलाने का काम करे।
तो बिल्कुल आपने इसी गांव के इंद्र कुमार बोध हैं, उनसे आपने सुना कि इस मंदिर को सुबह नौ बजे तोड़ दिया गया और ये पूरी ज़मीन जो पाँच बीघा ग्यारह बिस्वा ज़मीन आज से तकरीबन पचास साल पहले राजपूत समाज के बुजुर्गों ने इन्होंने दान करी थी, समझौता हुआ था और वो दान पर पूरी तरह से कायम थे, लेकिन उनका जो परिवार के जो लोग हैं आज दलालों के साथ मिलकर उन्होंने इस पूरे ज़मीन को हत्याने की कोशिश की है। अभी कुछ दिन पहले आप शासन प्रशासन से मिले थे, कलेक्टर से मिले थे, एसपी से मिले थे, उन्होंने क्या आश्वासन दिया था, क्या उचित कार्रवाई करने के लिए कहा उन्होंने?
चौदह अक्टूबर को हमने एडीएम साहिबा अलवर को ज्ञापन दिया था, एसपी साहब को भी ज्ञापन दिया था। एसपी साहब को हमने लिखित में एक परिवाद दिया था, क्योंकि ये आप देख रहे हो जेसीबी चल रही थी तो यहाँ ओमवती की जो कूड़ी थी उस कूड़ी को रड़ी थड़ी कर दिया। जब ओमवती ने जो जेसीबी चलाने वाले, जेसीबी तो इधर चल रही थी, लेकिन जो मालिक थे किशन जी थे, एक साबु साबुद्दीन जी थे, एक सिब्बी गुजर था, तब उनसे कहा कि मेरी कुड़ी को क्यों रड़ी थड़ी के, तो उनके साथ भी ऐसे शब्द कहे, जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया, मारपीट की गई और अश्लील जो इशारे किया कि ज़मीन की बदले बदले तुम्हें ये ले लो, इस तरह के गंदे इशारे किया।
मारपीट की गई।
लेकिन शासन प्रशासन इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। अगर किसी प्रकार का मामला झगड़ा बढ़ा, क्योंकि हमने शासन प्रशासन को बार बार चेताने का काम कर रहे हैं, एसडीएम साहब को भी सीताराम के द्वारा एक परिवाद दिया गया। हमने थाने में आज से एक महीना पहले भी परिवाद दे दिया कि इन लोगों को पाबंद किया जाए। वो लोग पाबंद है, उसके बावजूद भी इस तरह की हरकत कर रहे हैं। हमारा तो शासन प्रशासन से निवेदन ये है कि अगर किसी प्रकार से ये झगड़ा बढ़ा तो जिसकी ज़िम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी।
तो बिल्कुल आप देख सकते हैं कि आज सुबह से ही तकरीबन कई दिनों से यहाँ पर खाना वाना बन रहा है। तो कुछ आ, हाँ जी क्या है आप बोलेंगे? हाँ जी मारपीट की गई?
सर पच्चीस साल हमारी सासू हमारी सासू ससुराल की ज़मीन है साहब हमें भगा रहे ना कूड़ी नहीं गिरन दे रहे।
अच्छा।
कूड़ी ना गिरन लकड़ी वकड़ी देख कहाँ लड़ाई करें।
और हमको लकड़ी ने सगन फेंक रहे हैं हमारी मूर्ति फोड़ दी बेकाम की आज सुबह सुबह नौ बजे। हमको घाट में मंदिर पे कोई नहीं जान दे रहा।
हम कहाँ जाएँ?
हमारे बच्चे नहीं आवे जल चढ़ाने।
हम तो यहीं पूजन पाजन करें हम तो घाट में चढ़वाई ना दिया बड़े बड़ी साहब।
अच्छा।
बड़ी जाति ना चढ़ने
ना चढ़न दिया हम तो यहीं यहीं पूजन करें हम तो साहब हमारा मंदिर हमारा ये बिगाड़ दिया।
हाँ हाँ बोले। अच्छा।
और हमारा सारा बुज़ुर्ग हमारे पाँच छः पीढ़ी हमारी चलती आई है। और यहीं रे हमारा मंदिर भी फोड़ दिया सुबह सुबह आके सबन ने। और फिर गाड़ी दिए फरसी लाठी सब कुछ लेके नहीं और हमारे ऊपर मारवा पीट बा छड़गा।
हम्म।
वो तो हम सामने ना ना हमने फरसी से काट दिए।
गाड़ी काटी है गंदी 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 गाड़ी काटी है सकाले खूब बका मुंडा पाइए जैसे।
यहाँ जाओ तुमने नु पसार दिए तारी चीकली ने पसार दिए थारी छोरी ने चोद दिए।
लाठी ने फटकारे सकाले और यहाँ बूढ़ है आया हम सकाले कूड़ो ग्यारह बजे यहाँ हमारा मंदिर फोड़ दो मेंढा पड़ा।
ऐसे ऐसा हमारे साथ न्यू करिए। हम तो चुको गेर बाके आया और सबने हमारे फोड़ दिया और गाड़ी बाकी हमारे बेबेटू और हमारे तारी के घाघरे ने फाड़ दिए तार
सबने फोड़ के नहीं मूर्ति उर्ति ने सबने लिया गया सो फोड़ के नू नू को भगा का चारों मियर को। और हम सो गाड़ी काटी है बुरी बुरी तरह बकाए।
सब दिन सब
फलान को।
सब दिन तो नु खैरो सीमारी ढेडनी भग जाओ यहाँ से उन्हें दारी की ने जेसीबी के नीचे दे दिया फोड़ दूँ।
दरकिन के घाघरी ने फाड़ दो।
अच्छा कौन सा साहब दिन?
हाँ।
वो सब दिन हुआ को मोरा का बास को।
अच्छा।
और वो सिब्बी गुजर ये ये दलाल है ये आया यहाँ सब।
अच्छा।
और चरण चरण के यहाँ लाओ यहाँ दारी ने ना भगाते।
और ये चरण भी हो और रामचरण भी हो विसन भी हो विसन को छोरा तीनू और वो हो।
आप लोगों के साथ मारपीट की गई?
हाँ।
हाँ सुबह की
सुबह ही खूब मारपीट करिए सबन के सबन ने दिए सब हमारे धक्का मुक्का दिया
धक्का मुक्का दिया मेरा गोडा में लगी मैं चलो
अच्छा।
खूब दिया हमारा धक्का
बिना जा रो या सो।
अच्छा।
मुक्की उनने। और
यहाँ सो भगर गया दे दा के नहीं हमारे जब भग के नहीं नू लिया गया मूर्ति उर्ति ने जहाँ खा खाऊं और भगर गया हम यहीं पर छोड़ दिया।
सब।
यहीं पीट पाट के पटक गया हमन को।
पर पराती कूड़ो कजूड़ो गेरो जिन्ने फेंक दिया हमारी पराती उराती सब फेंक दी हमारे। लुगड़ा उगड़ा तो आर दिया उनने खूब धक्का मुक्की हमारे खूब दी हमारे उनने। खूब गाड़ी बाकी है मन करके नहीं।
हम्म।
हाँ जिस दिन से गेरी जो खूब घेर लिया अब कोई तुम्हारा हक नहीं है यहाँ से घेरा अब तो बिक चुकी है कोई तुम्हारी कोई जगह वगह ना है। ऐसे खूब गंद संद वो बोले कुछ हम तो हड़फड़ा के कुछ कर भी नहीं पाए मूर्ति उनको ले जा रहे बहुत दुख हो रहा था हमें तो कि ये कैसे राक्षस के जून में कैसे इंसान है कैसे मनुष्य है, भगवान ऐसे कैसे उठा रहे हैं हमें तो कुछ बोलने की वही नहीं रही बहुत बहुत ज़्यादा घबरा गए थे हम तो सभी।
हम्म। हम्म।
हाँ।
नौ तारीख की बात है जब नौ नौ साढ़े नौ बजे का टाइम था तो हम यहाँ कूड़ा गिरने के लिए आए। ओमवती और किशन ठाकुर की झगड़ा चल रहा था बीच में तो हम गए तो किशन ठाकुर तो निकल गया वहाँ से और फिर ये साहबदीन आया मेयो वो और एक वो सिब्बी गुजर आया वो बोलने लगे कि यहाँ क्यों आई हो चिमारी ढेड़नी हो यहाँ से भग जाओ नहीं प्याज की नहीं फोड़ दूँगा।
हाँ देख
और वो शिवी गुजर कह रहा भग रही हो कि नहीं यहाँ? सब ने बोला कि।
ना चिमारी बहुत देर से बक बक कर रही है, बहुत देर से देख रहा हूँ, चिमारी बहुत देर से बक बक कर रही है। चली जा चिमारी डेनी, नहीं ये मेरी रिश्तेदार को, ये मेरी ज़मीन है ना जो मेरे रिश्तेदार को बिकवा रहा हूँ और फिर देखता हूँ तो कौन आती है कूड़ा डालने, ऐसा बोल रहा था।
तो बिल्कुल आपने सुना, महिलाओं के साथ मारपीट की गई और शब्दों का इस्तेमाल किया गया और बुजुर्ग महिला है इस गांव की और उनके हाथ पैर को तोड़ने तोड़ा गया। मतलब देखो आप, ये स्थिति है। और ख़ास तौर पे भजनलाल की सरकार है, यहाँ से दो दो मंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री हैं और अलवर से मंत्री हैं और चुनाव चल रहा है रामगढ़ में और रामगढ़ में हम हैं इस समय। और अगर इतना बड़ा समाज के साथ अगर ये दुर्गति होती है, इनकी ज़मीन 50 साल पहले इनको दान दी गई थी और जिसके लिखा पत्र कागज़ सब कुछ है, और उसके बावजूद भी अगर दलाल दलाल लोग अगर आकर इनको मार के साथ मारपीट करते हैं तो प्रशासन क्या करेगा? बड़ौदा में की प्रशासन तो पुलिस प्रशासन है, वो क्या कर रहा है? ये बड़ा सवाल है। और आगे कुछ और बड़ी कार्रवाई हो गई, इनके बच्चे किसी के साथ जान माल का नुकसान हो गया तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? ये बात इस गांव के लोग कह रहे हैं।